असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, इसे पहचानो और इसमें आप सुधार करो। कैसे हो आप सब लोग? मैं आपकी मैम सी ए कंचन गुप्ता आ चुकी है यहाँ पे। वन मंथ में किस तरह से मैम हम टैक्सेशन का प्रो लेवल का रिवीजन करें, आप ये बात हमें बताइए। तो इसी ज्ञान को आपके साथ साझा करने के लिए यहाँ पे लेके आई हूँ ए वन नेचर का एक टाइम टेबल। आप उसको फॉलो करोगे तो definitely you will achieve a good marks, क्योंकि वो जो टाइम टेबल है, जो शेड्यूल मैं आपको यहाँ बताने वाली हूँ, वो पिछले कईयों सालों का एक्सपीरियंस है जो आपसे साझा किया जाएगा। जो भी हमारे बच्चे होते हैं उनके द्वारा कलेक्ट किया गया वो मसाला है जो आपकी हेल्प करेगा। उन्होंने अचीव किए मार्क्स तो आप भी अचीव करोगे। आइए अपन बात करते हैं कि मैं किस तरह के टाइम टेबल की बात कर रही हूँ और ये आपके लिए कितना अचीवेबल होने वाला है, कितना ये आपको प्रो लेवल का मार्क्स दिलवाने वाला है। यहाँ पे बेटा ये जो प्रिपरेशन के जो वन मंथ रिवीजन के स्टेजेस है उसको मैंने तीन भाग में बांटा है। पहली स्टेप तो इस पे सिर्फ और सिर्फ आप ही का हक है, ये समझ लो कि इस काम को आपके अलावा कोई नहीं कर सकता। ऑब्वियस सी बात है कि पेपर का जब एक महीना बचा है तो आप अपने सारे के सारे क्लासेस कंप्लीट कर चुके होगे, क्योंकि जो TAX होता है ये लॉजिकल होता है, तो डेफिनेटली आपने कहीं ना कहीं से कोई ना कोई क्लास तो जरूर की होगी, तो आप ये काम खत्म कर चुके होगे। और मैं ऐसा भी मानती हूँ कि एक बार आप सेल्फ स्टडी एटलीस्ट अब तक कर चुके होगे। जो निहायती <laughs> ढीठ बच्चा होगा हमारा, जो सोच के ही बैठा होगा कि नहीं एकदम पेपर से पहले पढ़ूंगा, वही नहीं पढ़ा होगा। अदरवाइज एक बार तो सब बच्चों ने अब तक पढ़ लिया होगा। अच्छा, इतना काम जब आपका हो गया है तो अब आप आ जाइए यहाँ पे। दिस इज द स्ट्रेटजी जो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। आप सब जानते हो अपने पास बस एक महीना है और एक महीने में अपने को अब कुछ कर दिखाना है। प्रेम से बोलो बाबा। तो यहाँ पे सबसे पहले ना आप अपने टारगेट को प्लान करो। आप ये सोचो कि कितने चैप्टर्स हैं, कितने दिन में मुझे ख़त्म करने हैं, कौन सा चैप्टर मुझे कब करना है और कितने टाइम में मैं इस चैप्टर को ख़त्म करूंगी। सबसे पहले आप प्लान करो, क्योंकि जब हम प्लान नहीं करते, बिना किसी प्लानिंग के अगर हम काम में लग जाते हैं तो अननेसेसरीली हम अपना ढेर सारा टाइम वेस्ट करते हैं और हमें यही नहीं पता होता है कि हमें चलने का रास्ता क्या है, हमें कहाँ पे चलना है। कभी हम इधर चलते हैं, कभी हम इधर चलते हैं, हम वहाँ पहुँच ही नहीं पाते जो हमारी मंजिल है। तो सबसे पहले प्लान योर डे। आप ये प्लान कर लो कि अगर मान लो जीएसटी में दस चैप्टर है तो कौन से वाले दिन मुझे कौन से वाला चैप्टर करना है और इस पर्टिकुलर चैप्टर को करने में मैं कितना टाइम लगाऊंगी। This is the important rule for the revision. अगर ये आपने डिसाइड नहीं किया ना तो फिर आपका रिवीजन करना एकदम बेकार होने वाला है। यहाँ पे मैम आप हमें ये बताओ कि आपने तो फिर से क्वेश्चन दे दिया कि divide your chapter, fix your target for the per day, पर हमें समझ ही नहीं आता है कि हम पहले कौन सा चैप्टर करें, कौन सा चैप्टर मैम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम नहीं समझ पाते। साथ ही साथ मैम हम ये भी नहीं समझ पाते कि हम किस चैप्टर में कितना टाइम लगाएं। कभी-कभी तो कंचन मैम आप बिलीव नहीं करोगे, हम छोटे-छोटे चैप्टर में भी इतना इमोशनल हो जाते हैं और छः-छः दिन हम एक-एक चैप्टर को खींचते रहते हैं। सो, हमें ये बताओ कि किस चैप्टर में कितना टाइम देना चाहिए, कौन से चैप्टर को पहले करना चाहिए। सो, मेरे ओपिनियन से अब मैं आपको ये चीज़ें बताने वाली हूँ। देखो, अगर आप एक ऐसे बच्चे हो जो इतना काम कर चुके हो और जिसकी TAX में थोड़ी बहुत पकड़ है, थोड़ी बहुत पकड़ है, तो आप बेटा दो घंटे जीएसटी पढ़ो डेली और तीन घंटे इनकम TAX पढ़ो डेली। लेकिन आप एक ऐसे बच्चे हो जिसने अब तक काफ़ी ज़्यादा कसर छोड़ रखी है, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, चीज़ों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको बेटा at least four hour, at least four hour आपको जीएसटी पढ़ना चाहिए और एटलीस्ट फोर आवर आपको एक दिन में इनकम TAX पढ़ना चाहिए। मैं ये कभी अपने बच्चे को नहीं बोलती कि पूरा पूरा दिन एक ही चीज़ पढ़ो। जब हम एक ही चैप्टर को पूरा दिन पढ़ते हैं तो उस दिन हमें वही चैप्टर बहुत ज़्यादा बोरिंग लगता है, क्योंकि एक ही चैप्टर को हमें पूरे दिन झेलना है। जब मैं अपने टाइम पे पढ़ती थी, अपनी सीए की प्रिपरेशन करती थी, तो मेरा भी यही डे शेड्यूल रहता था कि एक सब्जेक्ट को एक दिन में मैक्सिमम मैं चार घंटे दूंगी, क्योंकि I know उसके बाद वो चैप्टर मुझे पकाएगा और मैं उस चैप्टर को पढ़ूंगी नहीं, सिर्फ अपना टाइम पास करूंगी इधर उधर। सो बेटर है कि हम एक दिन में एक पर्टिकुलर चैप्टर को चार ही घंटे पढ़े, एक सब्जेक्ट को चार घंटे पढ़े। तो मैंने यही बोला कि अगर आप एक ऑन एन एवरेज बच्चे हो तो आप यहाँ पे फोर फोर घंटे पढ़ना, आपको लगता है कि आपका थोड़ा सा सही चल रहा है प्रिपरेशन, तो आप दो घंटे जीएसटी पढ़ना, तीन घंटे इनकम TAX डेली। अब यहाँ पे एक रिवीजन का सीक्वेंस मैंने आपको दिया है। ऑब्वियसली ये जो सीक्वेंस है, जो चैप्टर ज़्यादा आता है उसको पहले लिखा है, जैसे जैसे हम नीचे चले जाएंगे वैसे वैसे चैप्टर का जो इंपॉर्टेंस है, जो फ्रीक्वेंसी है, वो थोड़ा थोड़ा सा कम हो जाता है। सबसे पहले हमें कंपोजिशन स्कीम ही रिवाइज करना चाहिए और फिर हमें वैल्यूएशन रिवाइज करना चाहिए। साथ ही साथ ये भी देख लो कि जब आप कंपोजिशन स्कीम रिवाइज करोगे तो एक दिन में चार घंटे आप पढ़ोगे तो ये चार घंटे में आराम से कंप्लीट हो जाएगा। वैल्यूएशन आप चार घंटे एक दिन में कंप्लीट कर लोगे। आईटीसी आपको तीन दिन पढ़ना पड़ेगा बेटा, चार चार घंटे। रजिस्ट्रेशन चार घंटे आपको दो दिन पढ़ना पड़ेगा, चार चार घंटे दो दिन आपको पढ़ना पड़ेगा। सप्लाई चैप्टर बेटा एक दिन में खत्म हो जाएगा चार घंटे के अंदर। प्लेस ऑफ सप्लाई आपको एक दिन पढ़ना पड़ेगा, चार घंटे इसको देने पड़ेंगे प्रॉपर। अच्छा, जो बच्चे हमारे ओल्ड स्कीम में हैं तो वहाँ पे आरसीएम और एग्जाम्पशन बहुत ज़्यादा डिटेल में है नहीं, तो आप इसको दो घंटे में भी आराम से पूरा दोनों का दोनों टॉपिक खत्म कर चु-, कर सकते हो। लेकिन अगर आप न्यू स्कीम के बच्चे हो तो ध्यान रखो, फिर आपको बेटा चार घंटे आरसीएम को खत्म करने के लिए चाहिए, चार घंटे एक दिन में आपको एग्जाम्पशन के लिए चाहिए।
टैक्स इनवॉइस पूरा चार घंटा ले लेगा आपसे, एक दिन इसमें भी जाएगा, एक दिन का सिर्फ चार घंटा जाएगा, बाकी पूरा दिन आपके पास है अभी। ई वे बिल एक दिन का चार घंटा बहुत है, रिफंड चार घंटे करो एक दिन, रिटर्न चार घंटे एक दिन में हो जाएगा, रिफंड चार घंटे एक दिन में हो जाएगा। अच्छा, ऑडिट की अगर मैं बात करूं, ऑडिट अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड, ये बेटा एक दिन में तीनों चैप्टर बहुत इजीली किए जा सकते हैं फोर आवर के अंदर। यहाँ पे जब आप इस तरह से अपना जीएसटी रिवाइज करोगे तो आप देख रहे हो आपका कितना टाइम जा रहा है, एक एक दो और तीन पाँच, पाँच और दो सात, आठ नौ, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, एक सत्रह, आपके बेटा सेवनटीन डेज लगे मात्र। और कस्टम भी आपको पढ़ना पड़ेगा तो चार चार घंटे तीन दिन लेके बैठ जाना बीस, यानी कि बीस दिन में बेटा सिर्फ चार घंटे देके आपका जीएसटी आपकी टिप्स पे आएगा। सिर्फ चार घंटे बीस दिन आपको देने हैं। अच्छा, एक चीज और अब मेरी ध्यान से सुनो, यहाँ पे देखो मैं एक चीज आपको बताना चाहती हूँ। हाँ, जब जीएसटी की प्रिपरेशन आप कर रहे होगे, मैंने मैक्स टू मैक्स टाइम आपको दिया है कि एक कितना भी निहायती ढीठ बच्चा क्यों ना हो, जिसने अब तक कुछ नहीं पढ़ा हो, वो बच्चा भी इस टाइम को अच्छे से यूज़ कर पाए। अगर आप एक बेहतर बच्चे हो तो डेफिनेटली सी बात है ये टाइम से पहले ही आप अपना सिलेबस आराम से कवर कर सकते हो। यहाँ पे देखो, जब आप अपना रिवीजन कर रहे होगे, जो मैंने एक शेड्यूल आपको बना के दिया है, तो उस वाले रिवीजन के साथ साथ आपको ये सारी बातों पे ध्यान देना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं बेटा स्मार्ट स्टडी, क्योंकि पढ़ते सब है लेकिन ये कोई नहीं करता है। पीवाईक्यू एटलीस्ट बेटा पाँच साल के आप जरूर करो एवरी चैप्टर, एवरी चैप्टर। जैसे आपने कंपोजिशन रिवाइज किया, कंपोजिशन के पीवाईक्यू करो, आपने आईटीसी रिवाइज किया, आईटीसी के पीवाईक्यू करो, आपने वैल्यूएशन रिवाइज किया, वैल्यूएशन के पीवाईक्यू करो। ये समझ लो बेटा पीवाईक्यू ही वो है जिससे आपको पता लगेगा कि आप अपने सीएस एग्जाम के लेवल पे खड़े उतर रहे हो कि नहीं। यही आपको बताएगा कि एग्जाम का लेवल कैसा होता है, यही आपको बताएगा कि आप एग्जाम के सटीक पहुंच पाए हो कि नहीं पहुंच पाए हो। तो पीवाईक्यू इज मस्ट। कितना भी पढ़ लो, जब तक पीवाई न्यू पीवाईक्यू नहीं करोगे ना, आपको समझ ही नहीं आएगा कि अभी आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो। पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अच्छा, जब आप ये चैप्टर की स्टडी कर रहे होंगे, जैसे मैंने जो टाइम टेबल दिया है, तो उस टाइम पे कुछ नोट्स आपको साथ-साथ प्रिपेयर करना पड़ेगा जो कि लास्ट डे में आपकी हेल्प करेगा। हर एक चैप्टर का वन पेज नोट आपको बनाना है। उस चैप्टर में जो भी स्पेशल स्पेशल कीवर्ड्स हैं वो सारे के सारे आपको लिखने पड़ेंगे, वो सारे के सारे वर्ड्स आपको लिखने हैं। अच्छा, उसके बाद हर एक चैप्टर का हर एक, मतलब यहाँ पे तो आप क्या करोगे, सेपरेट सेपरेट बनाओगे, one page for every chapter. अब आप क्या करोगे, एक पेज लोगे, उस पर आप इंपॉर्टेंट डेट्स लिखते जाओगे। पूरे जीएसटी में जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स आ रही होंगी आपको लिखनी है एक जगह, क्योंकि कभी-कभी तो हमें डेट्स भी याद करने पड़ते हैं ना। जहाँ पे इंपॉर्टेंट रेट्स आ रहे होंगे आपको वो भी एक पेज पे लिखने हैं। कोई इंपॉर्टेंट इवेंट आ रही होगी तो वो भी आपको एक पेज पे लिखनी है, सारी इंपॉर्टेंट इवेंट। और अगर कोई इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं तो वो भी आपको एक पेज पे लिखने हैं। तो इस तरह से आपको ये चार से पांच तरह के पेजेस तैयार करने हैं जो कि लास्ट डे में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। मैं सीरियसली बोल रही हूँ, हमारे टाइम पे हमें ये चीज़ बताने वाला कोई नहीं था, लेकिन आपके टाइम पे आप इतना फ़ायदा उठा सकते हो। अगर आप ये चीज़ जान लो ना तो this is the part of the smart study. बच्चा बोलता है ना वो स्मार्ट स्टडी कैसे करे, this is the part of the smart study. ये सब चीज़ें पढ़ाई के साथ साथ आपको करनी है, न-, सिर्फ पढ़ते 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 से कभी नौका पार नहीं होती। पढ़ने के साथ साथ चीज़ों को याद रखना है, चीज़ों के शॉर्टकट्स ढूंढने हैं एग्जाम टाइम के लिए। अच्छा, यहाँ पे आओ, मैंने जैसे आपके साथ जीएसटी का शेड्यूल डिसाइड डिस्कस किया, उसी तरह से यहाँ पे इनकम TAX का वेटेज चैप्टर वाइज है कि कौन सा चैप्टर आपको पहले कर लेना चाहिए, सो that बाद में टाइम कम है तो कुछ चैप्टर आप छोड़ना चाहो तो छोड़ भी सको। सबसे पहले आपको पीजीबीपी करना चाहिए। इसको कंप्लीट करने में बेटा चार चार घंटे आपको पाँच दिन पढ़ना पड़ेगा। सैलरी को कंप्लीट करने के लिए आपको चार घंटे तीन दिन पढ़ना पड़ेगा। कैपिटल गेन कंप्लीट करने के लिए आपको चार चार घंटे कम से कम चार दिन पढ़ना पड़ेगा। हाउस प्रॉपर्टी कंप्लीट करने के लिए आपको चार चार घंटे दो दिन पढ़ना पड़ेगा। Income from other sources complete करने के लिए आपको चार घंटे दो दिन पढ़ना पड़ेगा, मतलब चार चार घंटे दो दिन पढ़ना पड़ेगा। रेजिडेंशियल स्टेटस आपका एक दिन में चार घंटे पढ़ लोगे, इसका काम हो जाएगा तमाम। अच्छा, यहाँ पे आप याद रखना बेटा, ये जो हमारा इनकम TAX है ना, यहाँ पे प्रैक्टिस ज़्यादा चाहिए, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टाइम ज़्यादा इसीलिए रखा है सो that आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाओ। यहाँ पे प्रैक्टिस बहुत मस्ट है। और ये जो टाइम मैंने लिखा है ना, this is more than enough time, इससे ज़्यादा तो लगेगा ही नहीं। अब पता है, अगर आप इस टाइम टेबल से चलोगे ना तो आपको समझ आएगा कि मैं इतने टाइम में ही चीज़ों को अचीव करना चाहती हूँ, इससे बाहर मुझे नहीं जाना है, क्योंकि जितने भी बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, सब इसी टाइम टेबल को लेके चल रहे होंगे अपने दिमाग में, because this is the maximum level. इससे ज़्यादा तो आप दे ही नहीं सकते हो, दे दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी और सब्जेक्ट के लिए। सो, अगर इससे बाहर, इससे बियॉन्ड आप जा रहे हो तो फिर आप गलत कर रहे हो, अदर कोई सब्जेक्ट आपका सफ़र कर जाएगा, याद रखना। यहाँ पे देखो, जब आपका रेजिडेंशियल स्टेटस हो गया, अब आ जाओ क्लबिंग पे, सेट ऑफ पे। ये एक एक दिन के हैं बेटा, चार चार घंटे पढ़ लो हो जाएगा। डिडक्शन भी, फिर रेजिडेंशियल स्टेटस भी आपको दो दिन पढ़ना है, sorry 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 rest all, जैसे अपील हो गया, असेसमेंट हो गया, ये जितने भी रिटर्न हो गया, ये जितने भी छोटे छोटे चैप्टर हैं, ये दो दिन में आराम से ख़त्म हो जाएंगे चार चार घंटे में। तो इस तरह से आप अपना इनकम TAX ख़त्म कर सकते हो। कितने दिन में? पाँच और तीन आठ, चार बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, और यहाँ पे सिर्फ आप पढ़ ही नहीं रहे हो, आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हो, आप साथ ही साथ क्वेश्चन की प्रैक्टिस के साथ ही साथ आप यहाँ पे अपने एवरी चैप्टर का वन पेज नोट भी तैयार कर रहे हो, इंपॉर्टेंट डेट्स भी लिख रहे हो, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट रेट्स भी लिख रहे हो, इंपॉर्टेंट इवेंट भी लिख रहे हो, इंपॉर्टेंट फार्मूला भी लिख रहे हो। मतलब ऐसा कुछ छूटा ही नहीं जो काम का ना हो, सब आपने कर लिया इस बीस बाईस दिन में। उसके बाद क्या करें मैम? उसके बाद बेटा ये है हमारी फाइनल स्टेज, ये नहीं किया तो बहुत पछताओगे, ये ज़रूर करना है। फाइनल स्टेज में कम से कम जब आपका सारा सिलेबस हो गया है तो एटलीस्ट बेटा दो टेस्ट आपको करने हैं, अगर आप पे कितना भी कम टाइम क्यों ना हो। आपको लग रहा है कि आप पे ज़्यादा टाइम है तो मैं बच्चों को बोलती हूँ चार टेस्ट तो यार देखो कर ही लो, अगर टाइम बिल्कुल भी नहीं है तो दो टेस्ट आप करो। दो टेस्ट करने के बाद उनको इवैल्यूएट करो। अच्छा, जब ये टेस्ट करोगे तो प्रॉपर अपने फ़ोन फ़ोन में टाइमिंग लगाना, जितने घंटे का आपका पेपर होता है उतने ही घंटे में ख़त्म करना है। प्रॉपर शीट लेना बेटा, प्रॉपर शीट लेना, लूज शीट, उन्हीं पे ही आपको टेस्ट सॉल्व करना है। प्रॉपर टाइम में करना है, प्रॉपर शीट में करना है। और पेपर मान लो आपका तीन से पाँच, तीन से छः होता है तो उसी टाइम पे ही बैठ के करना है। मतलब प्रॉपर एक एग्ज़ाम वाले माहौल को आपको फील करना है, एग्ज़ाम वाला प्रेशर आपके दिमाग पे फील होना चाहिए, उस सराउंडिंग में आपको इस टेस्ट को करना है। मैम ये टेस्ट कहाँ से आएगा? कहीं से टेस्ट नहीं मिल रहे हो ना तो मॉक टेस्ट उठा लेना, पीवाई क्यू उठा लेना किसी भी साल का, उसको सॉल्व करने बैठ जाना। लेकिन ये सॉल्व करना, देखना कि आपने तीन घंटे में, दो घंटे में कितने क्वेश्चंस करे, कितने क्वेश्चंस छूट गए, कैसा आप कर पाए, कैसा आप नहीं कर पाए। This is the this is the final stage for gaining the marks. ये नहीं किया तो बहुत पछताओगे, याद रखना। अच्छा, जिस पे टाइम हो बेटा वो चार टेस्ट भी कर लेना। सो, एक बहुत छोटा सा टाइम टेबल, बहुत ही सिंपली टाइम टेबल मैंने आपके साथ शेयर किया कि आप अपने आने वाले वन मंथ को प्रॉपरली इफेक्टिवली कैसे यूटिलाइज करोगे। यहाँ पे एक बात याद रखना बेटा, यूटिलाइज तो आपको करना पड़ेगा क्योंकि बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सो, यही विचारों को रखने के लिए मैं आपके साथ आई थी। बहुत जल्दी मैं आपसे वापस से मिलूंगी, तब तक के लिए bye bye, take care, God bless you all and all the very best to all of you for your exams.